दोस्तों, यहाँ पर हम बात करेंगे Maruti Suzuki Eeco five seater with AC plus heater. तो दोस्तों, इस गाड़ी का जो भी एक शोरूम प्राइस है, इसके बारे में मैं आप सभी को बताऊंगा। और इस गाड़ी का जो आरटीओ इंश्योरेंस फास्टैग की चार्जेस लगाने का बाद क्या होगा इस गाड़ी का On road price, इसके बारे में मैं आप सभी को बताऊंगा। तो दोस्तों, इस गाड़ी का जो भी Specification है, जैसे engine, mileage, transmission type, fuel type, तो इस तरह का जितना भी Specification है सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो गाइज, अगर आपका पास बजट कम है या आप इस गाड़ी को Finance में निकलना है तो क्या होगा down payment, loan amount, rate of interest, सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Maruti Suzuki Eeco five seater AC plus heater की जो Specification है, जैसे इस गाड़ी का इंजन होगा 1196 सीसी इंजन इस गाड़ी में देखने को मिलेगा। माइलेज होगा 16.11 किलोमीटर पर लीटर, ट्रांसमिशन टाइप होगा मैनुअल दोस्तों। और इस गाड़ी का जो फ्यूल टाइप होगा पेट्रोल। तो गाइस, इस गाड़ी का जो सीट कैपेसिटी है फाइव सीटर है दोस्तों, ये गाड़ी फाइव सीटर है। तो फ्रेंड्स, इस गाड़ी का जो बूट स्पेस है 540 लीटर। तो दोस्तों, इस गाड़ी का जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों, इस गाड़ी का फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 40 लीटर। तो फ्रेंड्स, इस गाड़ी का जो Ex-showroom price है इसके बारे में बात करते हैं। तो इस गाड़ी का जो एक्यूरेट Ex-showroom price होगा फाइव लाख थर्टी फाइव थाउजेंड और आरटीओ अमाउंट होगा fifty eight thousand two hundred fifty rupees और इंश्योरेंस होगा इस गाड़ी का twenty four thousand one hundred fifty one rupees और फास्टैग की चार्जेस होगा सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो सारी टैक्सेस लगाने का बाद इस गाड़ी का On road price होगा six lakh eighteen thousand one rupees. तो दोस्तों, अगर आपका पास बजट कम है, आप इस गाड़ी को Finance में निकलना है तो आपको downpayment देना होगा one lakh sixty thousand, loan amount बनता है four lakh fifty eight thousand one rupees. तो दोस्तों, अगर आपकी Finance कंपनी की रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर 8.5% होगा तो मैंने इस गाड़ी का फोर ईयर के लिए Finance किया है तो आपको हर मंथ में eleven thousand two hundred eighty eight rupees per month आपको पे करना होगा। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस गाड़ी को फाइव इयर्स के लिए Finance कर रहे हैं तो आपको हर मंथ में nine thousand three hundred ninety six rupees per month आपको पे करना होगा। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस गाड़ी को Finance में निकलना है तो यही प्राइस देखने को मिलेगा और इस गाड़ी का जो Ex-showroom price है मैंने बता दिया है। तो दोस्तों, अगर आपका पास कोई भी सवाल है, कुछ क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी कमेंट की आंसर देने का पूरा कोशिश करूंगा।
तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना और इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much. तो फ्रेंड्स स्क्रीन में आप लोग को दो वीडियो दिखाई दे रहा है, आप लोग क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो।